अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फ़हीम खान। नेशनल सेविंग के अपडेट, प्राइवेट बैंकों की अपडेट, बजट, सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाह, पेंशन, ईओबीआई की अपडेट के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर है। रिक्वेस्ट आप लोग से यही है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, वीडियो को शेयर कर दें, बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि डेली बेसिस पे जो हम आप लोग के लिए वीडियोस बना रहे हैं, चाहे वो नेशनल सेविंग से रिलेटेड हो, प्राइवेट बैंकों से रिलेटेड हो, बजट हो, सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाह हो, पेंशन हो, ईओबीआई हो, वीडियो फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोगों को मिले और आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हासिल कर सकें। आज की जो हमारी वीडियो है जनाब वो है कौमी बचत से रिलेटेड। आज की वीडियो में हम बात करेंगे जनाब कौमी बचत ने तमाम बैंकों को पीछे छोड़ दिया, ठीक है। तमाम बैंकों और माइक्रो फाइनेंस से ज़्यादा मुनाफा एक लाख बीस हज़ार पाँच सौ बीस का सालाना मुनाफा। ये तो तीन टॉपिक है जनाब आज के हमारी वीडियो में। मैं टॉपिक रिपीट करना चाहता हूँ। कौमी बचत ने तमाम बैंकों को पीछे छोड़ दिया। आज इस पर हम बात करेंगे जनाब, तमाम बैंकों और माइक्रो फाइनेंस बैंक से ज़्यादा मुनाफा दे रहा है कौमी बचत बैंक और एक लाख पे बीस हज़ार पाँच सौ बीस रुपये का सालाना मुनाफा मिल रहा है जनाब। तो ये बेसिकली आज का तीन टॉपिक है हमारा। इंटरेस्ट रेट कम हुआ जनाब और इंटरेस्ट रेट बाईस परसेंट से कम होकर साढ़े बीस परसेंट हुआ और अब जो है वो साढ़े उन्नीस परसेंट हो गया है। और उम्मीद ये की जा रही है जनाब कि आने वाले टाइम्स में कुछ अरसे में जो नेक्स्ट मॉडल एम पी सी की मीटिंग होंगी उसमें इंटरेस्ट रेट कम और कम हो जाएगा। मतलब कौमी बचत जो प्राइवेट बैंकों के मुनाफे हैं या फिर दूसरे स्कीमों के मुनाफे हैं, माइक्रो फाइनेंस का मुनाफा है, इसका इसमें मज़ीद कमी आएगी। इंटरेस्ट रेट जब बाईस परसेंट पे था तो कुछ बैंकों ने बहुत ही शानदार मुनाफा दिया, जिनमें माइक्रो फाइनेंस बैंक जो है वो सबसे ज़्यादा टॉप पर है। You micro finance bank की बात करें तो उन्होंने एक लाख पे तेईस हज़ार पाँच सौ तक का मुनाफा दिया। इसी तरह खुशहाली माइक्रो फाइनेंस बैंक की बात करें तो खुशहाली माइक्रो फाइनेंस ने भी एक लाख पर सालाना तेईस हज़ार पाँच सौ तक का मुनाफा दिया था, जब इंटरेस्ट रेट जो है वो बाईस परसेंट पे कायम था। प्राइवेट बैंकों की बात करें तो जनाब एच बी एल ने भी बहुत अच्छा मुनाफा दिया, एम सी बी ने भी बहुत अच्छा मुनाफा दिया जब इंटरेस्ट रेट बाईस परसेंट पे था। यू बी एल ने अच्छा मुनाफा दिया, बैंक अल हबीब ने अच्छा दिया, bank alfalah ने दिया, हबीब मेट्रो ने दिया और भी बहुत सारे बैंक हैं, मल्टीनेशनल बैंकों ने भी अच्छा दिया, जे एस बैंक ने भी अच्छा दिया और इसके अलावा जो है स्टैंडर्ड चार्टर्ड ने भी अच्छा मुनाफा दिया, ठीक है। और जैसे जैसे जो है इंटरेस्ट रेट कम होता जा रहा है, बैंकों के मुनाफे भी कम होते जा रहे हैं, लेकिन कौमी बचत आज भी जो है वो तमाम बैंकों से आगे है, तमाम माइक्रो फाइनेंस बैंक से आगे है। जब मुनाफा you micro finance bank साढ़े तेईस परसेंट दे रहा था, खुशहाली बैंक साढ़े तेईस परसेंट दे रहा था, H B L, M C B, U B L, bank Al Habib, bank Alfalah, Habib metro, ये सारे बैंक जो है वो बीस इक्कीस परसेंट तक मुनाफा दे रहे थे। तो जो बैंक है हमारा कौमी बचत बैंक, ये थोड़ा पीछे हो गया था और लोग इसमें इतना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहे थे। इसी दौरान एक स्कीम आई जिसका नाम था सी सर्वा इस्लामिक सेविंग अकाउंट और वंस अगेन लोगों ने जो है वो सर्वा इस्लामिक सेविंग अकाउंट में इन्वेस्टमेंट शुरू कर दी क्योंकि उसका मुनाफा बहुत ही शानदार था और मुनाफा भी हर महीने मिलता था। लेकिन कुछ अरसे बाद जो है उसमें डिपॉजिट का सिलसिला बंद हो गया और इस तरह वंस अगेन जो है माइक्रो फाइनेंस बैंक और जो प्राइवेट बैंक है वो कौमी बचत से आगे निकल गए, लोग उनमें ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करने लगे। और अगर इस दौरान आपने विज़िट किया होगा कौमी बचत के इदारे का, कौमी बचत की ब्रांचेस का, तो आपने देखा होगा कि पहले जैसे रश भी अब नहीं होता था। रीज़न क्या था कि लोग क्यों रश जो है कौमी बचत में क्यों कम हो गया, लोग क्यों कम दिख रहे थे? रीज़न ये था कि जनाब प्राइवेट बैंकों ने और माइक्रो फाइनेंस बैंक ने कौमी बचत से ज़्यादा मुनाफा देना शुरू कर दिया था। जो इन्वेस्टर थे वो प्राइवेट बैंक और माइक्रो फाइनेंस बैंक की तरह कन्वर्ट हो गए थे। लेकिन अब क्या हुआ जनाब, इंटरेस्ट रेट में कमी हुई और तमाम बैंक, माइक्रो फाइनेंस बैंक हो गया, प्राइवेट बैंक हो गया, वो बैक होना शुरू हो गया। मतलब इनका जो प्रॉफिट रेट था वो पीछे की तरफ जाना शुरू हो गया। ज़ाहिर सी बात है इंटरेस्ट रेट कम होगा तो बैंकों का मुनाफा कम होगा, ठीक है। इस दौरान इस वक्त जो है करंटली कौमी बचत की एक ऐसी स्कीम है जो सालाना आपको बीस हज़ार पाँच सौ बीस रुपये का मुनाफा दे रही है, मतलब सर्वा इस्लामिक सेविंग अकाउंट से भी ज़्यादा मुनाफा दे रही है। तो आज की स्कीम में जनाब, आज की इस वीडियो में हम उसकी उस स्कीम का जिक्र करेंगे, उसका मुनाफा किस हिसाब से मिल रहा होता है और किन किन तरीक़ों से आप ले सकते हैं, क्या उसका टेनर है, सारी बात आप लोग के साथ डिस्कस करेंगे। अगर आप उस स्कीम में लॉन्ग टर्म के लिए जाना चाहते हैं तो किस तरह जा सकते हैं, ठीक है, सारे आइडियाज़ हम आपकी वीडियो को आप इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। जनाब वो स्कीम है शॉर्ट टर्म सेविंग सर्टिफिकेट, जो इस वक्त करंटली जो है वो तमाम बैंकों से ज़्यादा मुनाफा दे रही है, तमाम माइक्रो फाइनेंस बैंक से ज़्यादा दे रही है, इवन जो कौमी बचत की स्कीम स्कीमें हैं उससे भी ज़्यादा मुनाफा दे रही है, सर्वा इस्लामिक सेविंग अकाउंट से भी ज़्यादा मुनाफा दे रही है, ठीक है। एक जो इशू आप लोग रेस करते हैं शॉर्ट टर्म सेविंग सर्टिफिकेट के हवाले से कि भाई इसमें हम तीन महीने के लिए इन्वेस्टमेंट करेंगे, तीन महीने का सबसे ज़्यादा प्रॉफिट अच्छा है, तो हम जब तीन महीने के लिए इन्वेस्टमेंट करते हैं तो तीन महीने के बाद तो स्कीम ख़त्म हो जाती है। तो जनाब आज की वीडियो में हम आप लोगों से वो चीज़ें शेयर करेंगे जिसके बाद जो है आपके ये इशूज़ जो है वो भी रिजॉल्व हो जाएंगे। तो जनाब सबसे पहले बात करते हैं शॉर्ट टर्म सेविंग सर्टिफिकेट के प्रॉफिट रेट की। तीन महीना हो, छः महीना हो या एक साल हो, मतलब बारह महीने हो, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं सबसे ज़्यादा प्रॉफिट कौन सा दे रहा है, वो दे रहा है शॉर्ट टर्म सेविंग सर्टिफिकेट तीन महीने वाला। स्क्रीन पे दिख रहा है जनाब आपको, पहले मैं आपको प्रॉफिट रेट बता दूं, इस पे टैक्स बता दूं और फिर क्या करना है वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा, ठीक है। रेट है twenty point five two percent, मतलब जो मंथली प्रॉफिट मिले, मंथली जो ती, तीन महीने का प्रॉफिट बन रहा है वो पाँच हज़ार एक सौ तीस बन रहा है, तीस रुपये बन रहा है। असल में हम बात कर रहे हैं तीन महीने के लिए ना। फॉर एग्जाम्पल आपने तीन महीने के लिए इन्वेस्टमेंट किया तो तीन महीने के बाद मैच्योर्ड हो जाएगा। आप जब जाएंगे तो आपके अकाउंट में जो है वो अमाउंट भी पड़ी होगी, मतलब प्रिंसिपल अमाउंट होगी। जैसे आपने एक लाख रुपए लिया है तो तीन महीने बाद क्या होगा जनाब, एक लाख रुपए आपके अकाउंट में होगा मैच्योर होने के बाद, और इस पर जो प्रॉफिट बनना है पाँच हज़ार एक सौ तीस रुपये वो भी अकाउंट में होगा। तो पहले इसकी कैलकुलेशन देते हैं, बाकी चीज़ें मैं बताता हूँ आपको। रेट है twenty point five two percent, मतलब तीन महीने का मुनाफा बनेगा पाँच हज़ार एक सौ तीस रुपये। अगर आप फाइलर हैं तो पंद्रह परसेंट टैक्स कटेगा, जिसकी अमाउंट बननी सात सौ सत्तर रुपये, और टैक्स काटने के बाद एक लाख पे चार हज़ार तीन सौ साठ रुपये का नेट प्रॉफिट मिलेगा तीन महीने के बाद। मतलब पाँच हज़ार एक सौ तीस का ग्रॉस प्रॉफिट है और चार हज़ार तीन सौ साठ रुपये का नेट प्रॉफिट है तीन महीने का, आ, तीन महीने का एक लाख पर। इसीलिए बात कर देते हैं जनाब नॉन फाइलर की, तो रेट है twenty point five two percent, तीन महीने का मुनाफा बनेगा पाँच हज़ार एक सौ तीस रुपये। थर्टी फाइव परसेंट टैक्स कटेगा, आप नॉन फाइलर है तो इसकी अमाउंट बननी सत्रह सौ छियानवे रुपये, और टैक्स काटने के बाद तीन महीने के बाद मुनाफा मिलेगा एक लाख पे तीन हज़ार तीन सौ चौंतीस रुपये का। तो जनाब प्रॉफिट तो फाइलर का बहुत ही शानदार है। अच्छा होगा क्या जनाब, आप लोगों के इश्यूज में सॉल्व करता हूँ। आपने फॉर एग्जांपल तीन महीने के लिए इन्वेस्टमेंट की है, क्योंकि इसका प्रॉफिट रेट सबसे ज़्यादा है, तो तीन महीने के बाद क्या होगा, एक लाख पे पाँच हज़ार एक सौ तीन रुपये का प्रॉफिट आएगा। टैक्स को भी छोड़ देते हैं, एक लाख रुपए आपके अकाउंट में आ जाएगा, एक लाख रुपए अपने आपने इन्वेस्टमेंट की थी और पाँच हज़ार एक सौ तीस रुपये का जो है वो प्रॉफिट आ जाएगा। आप जाएं, जिस दिन आपके अकाउंट में प्रॉफिट आएगा, आपको अच्छी तरह पता है कि किस तीन महीने बाद जिस दिन आपने सर्टिफिकेट लिया उसी दिन तीन महीने बाद जो है आपके अकाउंट में सारे पैसे आ चुके हैं, मतलब प्रॉफिट भी आ चुका होगा और जनाब आपका प्रिंसिपल भी अमाउंट आ चुका होगा। आपने उसी दिन जो है नेशनल सेविंग का विजिट करना है, ठीक है। तीन महीने एक दफ़ा विजिट करना कोई बड़ी बात नहीं, बल्कि लोग तो हर महीने जाते हैं, एक महीने में तीन तीन चक्कर भी लगाते हैं। तो आधे घंटे का आपका विजिट होगा कौमी बचत का। आपने उसी वक्त अपने अकाउंट से, मतलब आपके अकाउंट में पैसे पड़े होंगे एक लाख रुपए और प्रॉफिट पाँच हज़ार एक सौ तीस रुपये, इसको दोबारा तीन महीने के लिए रीबुक कर देना सेम रेट पे। मतलब आप उसको बोलेंगे इसको दोबारा रीबुक कर दें तो उसी दिन से रीबुक हो जाएगा अगले तीन महीने के लिए, ठीक है। अब क्या हुआ जनाब, आपको बेहतरीन रेट जो वो छः महीने तक मिल गया। छः महीने के बाद क्या हुआ जनाब, आप फिर ब्रांच का विजिट करेंगे और फिर जो है आपके अकाउंट में जिस दिन आपने री इन्वेस्ट किया उसी दिन प्रॉफिट और प्रिंसिपल, प्रिंसिपल और प्रॉफिट आ चुका होगा। उसी दिन आपने आधा घंटे का विजिट करना है, उसको चेक काट के देना है, फॉर्म पे साइन करना है, फॉर्म फिलअप करना है, फॉर्म पे साइन करके दे देना। आधे घंटे का विजिट होगा कि भाई इसको मज़ीद तीन महीने के लिए बुक कर दो। अगले तीन महीने के लिए जो है आपका ये जो टर्म जो है शॉर्ट टर्म सेविंग सर्टिफिकेट वो रीबुक हो जाएगा अगले तीन महीने के लिए। तो तीन तीन महीने में आपको आधा आधे घंटे का विजिट करना है और जो आपकी स्कीम है शॉर्ट टर्म सेविंग सर्टिफिकेट उसको जो है आप बआसानी जो है वो एक साल, डेढ़ साल, दो साल, तीन साल में कन्वर्ट कर सकते हैं, क्योंकि इसका प्रॉफिट गिरता हुआ भी नहीं दिख रहा, मतलब गिरेगा भी तो बहुत ज़्यादा नहीं गिरेगा। ये शॉर्ट टर्म सेविंग सर्टिफिकेट इसकी फिगर जो है short term saving S T S C जो है वो लॉन्ग टर्म तक जाएगी अच्छे प्रॉफिट रेट पर।
तो जनाब अगर आपने बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट भी लिया हुआ तो आपको हर महीने विज़िट करना पड़ता है कौमी बचत का। यहाँ पे तो ऑप्शन ये कि तीन महीने बस एक दफ़ा विज़िट करना है अपने आधा घंटे का, और जो भी आपका प्रॉफिट है और प्रिंसिपल अमाउंट है, बल्कि ये तो बहुत अच्छी पॉसिबिलिटी है। तीन महीने के अंदर अगर आपने पाँच दस हज़ार रुपये या पाँच दस लाख रुपये इकट्ठा कर लिया तो वो भी अकाउंट में जमा करवाएँ, और आपने आपने दस लाख रुपये का लिया हुआ था शॉर्ट टर्म सेविंग सर्टिफिकेट तीन महीने के लिए, और तो दो चार लाख रुपये और आ गए हैं तो वो भी उसके साथ ऐड करें और पंद्रह लाख रुपये का जमा करवा दें। अगले तीन महीने बाद फिर दो तीन लाख रुपए आ गए शॉर्ट टर्म सेविंग सर्टिफिकेट में, तो जनाब वो तीन लाख दो तीन लाख रुपए भी ऐड करें और दोबारा से री इन्वेस्ट कर लें, ठीक है। तो शॉर्ट टर्म सेविंग सर्टिफिकेट इस तरह आप लॉन्ग टर्म पर लेके जा सकते हैं। या फिर अगर आप कौमी बचत के जो है वो ब्रांच का विजिट कम करते हैं तो यही शॉर्ट टर्म सेविंग सर्टिफिकेट जो है वो छः महीने के लिए भी दस्तयाब है। मतलब आपने आज इन्वेस्टमेंट कर लिया, आज ही के दिन, मतलब छः महीने के बाद, फॉर एग्जांपल आज है तीन अगस्त, तो छः महीने के बाद जो है तीन तारीख को जो है आप ब्रांच का विजिट करें, आपके अकाउंट में आपका प्रिंसिपल अमाउंट भी आ चुका होगा और छः महीने का प्रॉफिट भी आ चुका होगा। आप मज़ीद छः महीने के लिए इसको बुक कर सकते हैं, ठीक है। छः महीने पे प्रॉफिट क्या मिल रहा है, ये भी इस वक्त माइक्रो फाइनेंस, तमाम माइक्रो फाइनेंस बैंक और प्राइवेट बैंक से ज़्यादा मुनाफा दे रहे हैं। रेट है twenty point two four percent, मतलब छः महीने का मुनाफा बनेगा एक लाख पे दस हज़ार एक सौ बीस रुपये, ठीक है। अगर आप फाइलर है तो पंद्रह परसेंट टैक्स कटेगा, जिसकी अमाउंट बनी पंद्रह सौ अट्ठारह रुपये, और टैक्स काटने के बाद एक लाख पे आठ हज़ार छः सौ दो रुपये का नेट प्रॉफिट बनेगा एक लाख पे छः महीने बाद। नॉन फाइलर की बात कर ले, रेट वही वही है twenty point two four percent, मतलब साल का मुनाफा बनेगा, साल का बोलना सॉरी छः महीने का मुनाफा बनेगा दस हज़ार एक सौ बीस रुपये। अगर आप नॉन फाइलर तो थर्टी फाइव परसेंट टैक्स कटेगा, जिसकी अमाउंट बने तीन हज़ार पाँच सौ बयालीस रुपये, और टैक्स काटने के बाद एक लाख पे छः हज़ार पाँच सौ अठहत्तर रुपये का छः महीने का प्रॉफिट बनेगा नॉन फाइलर का, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ नोट कर ले जनाब कि छः महीने अगर एक साल के लिए बुक नहीं करवा सकते, तीन महीने के लिए बुक नहीं करवा सकते तो छः महीने के लिए बुक करवा ले। छः महीने के रेट प्रॉफिट रेट में और तीन महीने के प्रॉफिट रेट में माइनर सा डिफरेंस है, तो छः महीने वाला भी बेस्ट है, ठीक है। उसके बाद बात कर लेते हैं जनाब एक साल वाले की। एक साल का के लिए अगर आप बुक करवाते हैं तो इसका प्रॉफिट जो है वो पूरे एक साल बाद मिलेगा। तो आपने एक साल के लिए पैसे इन्वेस्ट करें और एक साल के लिए छोड़ दें, एक साल बाद जाएं और उसी वक्त जो भी रेट चल रहा होगा उसी रेट पे जो है वो दोबारा जो है आप रीबुक कर लें शॉर्ट टर्म सेविंग सर्टिफिकेट बारह महीने के लिए। एक नज़र इसके प्रॉफिट रेट पे डालते हैं, रेट मिलेगा आपको अभी करंटली 19.34%, ठीक है। मतलब प्रॉफिट बनेगा साल का उन्नीस हज़ार तीन सौ चालीस रुपये। अगर आप फाइल है तो पंद्रह परसेंट टैक्स कटेगा, जिसकी अमाउंट बनी दो हज़ार नौ सौ एक रुपये, और टैक्स काटने के बाद एक साल एक लाख पे एक साल के बाद मुनाफा मिलेगा सोलह हज़ार चार सौ उनतालीस रुपये। नॉन फाइलर की बात कर ले जनाब तो रेट है वही nineteen point three four percent, मतलब साल का मुनाफा बनेगा उन्नीस हज़ार तीन सौ चालीस रुपये। अगर आप नॉन फाइलर तो थर्टी फाइव परसेंट टैक्स कटेगा, जिसकी अमाउंट बनी छः हज़ार सात सौ उनहत्तर रुपये, और टैक्स काटने के बाद एक लाख पे बारह हज़ार पाँच सौ इकहत्तर रुपये का नेट प्रॉफिट बनेगा नॉन फाइलर को। तो यहाँ पे देखिए फाइलर का प्रॉफिट बहुत ही शानदार है, एक लाख पे तीन उन्नीस हज़ार तीन सौ चालीस रुपये का प्रॉफिट और तमाम टैक्स काटने के बाद सोलह हज़ार चार सौ उनतालीस रुपये का प्रॉफिट।
तो जनाब शॉर्ट टर्म सेविंग सर्टिफिकेट अगर 12 महीने के लिए आप बुक करवाते हैं और चाहते हैं कि इसको तीन चार साल पे लेके जाएं तो वो भी बहुत सिंपल है। जैसी प्रॉफिट आए, जिस दिन प्रॉफिट आए उसी दिन जाएं, प्रिंसिपल और प्रॉफिट और जो भी आपके पास मज़ीद पैसे बचे हों साल भर के, उन सबको इकट्ठा करें, अकाउंट में डालें और उसी वक्त जो है रीबुक कर लें अगले एक साल के लिए। तो अगले एक साल तक मज़ीद आपको अच्छा प्रॉफिट मिल सकता है। तो जनाब आज की वीडियो में हमने बात की कि किस तरह आप जो है वो कौमी बचत में इन्वेस्ट करके सबसे ज़्यादा मुनाफा हासिल कर सकते हैं और शॉर्ट टर्म सेविंग सर्टिफिकेट को किस तरह आप लॉन्ग टर्म के लिए ले जा सकते हैं। मतलब आप इस सर्टिफिकेट को दस साल तक भी ले जा सकते हैं, ठीक है, दस साल तक भी आगे कंटिन्यू रख सकते हैं। और एक चीज़ मैं बता दूं कि शॉर्ट टर्म सेविंग सर्टिफिकेट के बारे में जो हमारे पास इंफॉर्मेशन है, इसका प्रॉफिट रेट अगर कौमी बचत के मुनाफों का प्रॉफिट रेट गिरेगा तब भी जो है शॉर्ट टर्म सेविंग सर्टिफिकेट का प्रॉफिट रेट बहुत ज़्यादा नहीं गिरेगा, इसका प्रॉफिट रेट बहुत बेहतर रहेगा, जैसे बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट का बेहतर रहता है, ठीक है। तब जब तमाम स्कीमों में गिरेगा तो उसका भी गिरेगा, लेकिन फिर भी बहुत बेहतर रहेगा। तो जनाब अभी से प्रैक्टिस कर लीजिए इसकी शॉर्ट टर्म सेविंग सर्टिफिकेट में इन्वेस्टमेंट की। अभी तो बहुत ही शानदार इसका प्रॉफिट रेट है। अभी तो शॉर्ट टर्म सेविंग सर्टिफिकेट को आप किसी से कंपेयर कर ही नहीं सकते। कोई और दूसरा बैंक, कोई माइक्रो फाइनेंस बैंक या कोई भी इदारा हो, वो इस वक्त शॉर्ट टर्म सेविंग सर्टिफिकेट का मुकाबला नहीं कर सकता। इतना शानदार ये अभी करंटली प्रॉफिट दे रहा। यहाँ पे वीडियो ख़त्म करते हैं जनाब। उम्मीद है वीडियो आप लोग पसंद आई होगी। रिक्वेस्ट आप लोग से यही है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, वीडियो को शेयर कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि डेली बेसिस पे जब आप लोग के लिए वीडियोस बना रहे हैं, चाहे वो नेशनल सेविंग से रिलेटेड हो, प्राइवेट बैंकों से रिलेटेड हो, बजट हो, सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाह हो, पेंशन हो, ई ओ बी आई हो, वीडियो फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोगों को मिले और आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हासिल कर सकें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।